जैसा कि मैंने अपने लास्ट वीडियो लॉड अलफर टेनिसन के बाइग्राफिकल स्केच जो है उस वीडियो में बताया कि टेनिसन और उनके फ्रेंड खालम दोनों युरॉप टूर पे गए थे तो वो स्पेइन जब गए तो स्पेइन में उन्हें प्यरी माउंटेंस बहुत अच्छे लगे और इन प्यरी माउंटेंस से इंस्पायड होके उन्होंने कुछ पोयम्स लिखी जिसमें से एक है आइनियन जुसकी हम बात करेंगे अभी आइनियन एक ड्रमाटिक मोनो लॉग है और ये ग्रीक मितोलिजी पे बेज़ड है एक स्टोरी होती है जोकि ट्रॉजन वार में पैरस की स्टोरी है ये मित कुछ इस तरीके से है कि एक बार पैरस की शादी एक निम्फ से हो गई थी आइनियन और दोनों बहुत खुशी खुशी रहते थे तो एक बार पैरस अपने शीप्स को लेके चराने के लिए गया और एक तरफ ये सीन है और दूसरी तरफ ये है कि जीयस गॉड जीयस ने एक पार्टी दी माउंट ओलंपियस पे और वहाँ पे उन्होंने सब गॉड को बुलाया एक गॉड को शोड दिया वो गॉड़ेस ऑफ स्ट्राइफ थी तो उसे घुसाया और उसने एक आपल फेका उस पार्टी के अंदर जिस पे लिखा हुआ था फॉर्ड़ फेरस्ट मतलब सबसे ब्यूड फुल के लिए औ और तीन गॉड़ेस में लड़ाई होने लगी जिसमें से एक एफ्रोडाइट थी और एफ्रोडाइट और उसके बाद फिर जीयस ने बोला कि तुम तीनों में से कौन सबसे ब्यूड़ फुल है ये डिसाइड करने वाला पैरिस है तो जाओ human being के पास पैरिस के पास तीनों जाती हैं और तीनों उसे कुछ-कुछ लालच देती हैं सबसे पहले उसे दो लालच तो ये मिलते हैं एक ये मिलता है कि तुम्हें पूरा योरॉप और एशिया का राजा बना दूंगी दूसरा बोलता है कि तुम्हें मैं wisdom दूंगी जिसे तुम rule कर सकते हो कभी भी लड़ सबसे ब्यूटिफल वुमेन को तुम्हारा वाइफ बना दूंगी अफ्रोडाइट इस गॉड़िस ऑफ लव और पैरस उसी की बात को चुनता है और पैरस उसको वो आपल दे देता है और आयनियन इससे दुखी हो जाती है उसके बाद पैरस की पैरस को आफ्रोडाइट ज तो ऐसे ग्रीक मितोलोजी से लिए वे दो कारक्टर हैं तीन नहीं है यापे दो हैं एक पैलस है पी ए डबल ल एस पैलस और दूसरा अफ्रोडाइट तो आयनियन बहुत दुखी है कि जब उसे दोनों आके बोलती है एक बोलती है कि मैं तुम्हें सेल्फ रिलाइंट बना नीचे से बोलती है कि प्लीज एक्सेप्ट दिस और वो एक्सेप्ट नहीं करता है पैरस उसको एक्सेप्ट नहीं करता है और जब आफ्रोडाइट बोलती है कि मैं तुम्हें फियरस्ट वाइफ दूंगी इस दुनिया की तो पैरस उसे एक्सेप्ट कर लेता है और इस पे आइनियन बहुत दुख्य होती है और सोचती है क्या मैं सुन्दर नहीं हूं क्या मैं fairst wife नहीं हूं और जो आइनियन की हालत है वो बहुत खराब हुचाती है उसकी हालत कुछ-کुछ Mariana जैसी हो जाती है वो isolated feel करती है Mariana जैसे और helpless feel करती है तो यह poem थी जो उन्होंने Spain में Spain की beauty से inspire होके लिखी और सबसे important बात कि यह एक dramatic monologue है जो की Greek mythology पे based है Thank you for listening